नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel IAIT smart learn में। तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ सामान्य ज्ञान के 25 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। यदि आप किसी भी विषय की तैयारी करते हैं तो ये सारे प्रश्न जो है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए आप इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा। ये आपको किसी भी एग्ज़ाम में आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों, सभी प्रश्न आने वाले सभी एग्ज़ाम्स के लिए महत्वपूर्ण है, जैसे RRB, NTPC, SSC, UPSC, BPSC, CETET, UPTET, SSC, GD, bank, IAS, ये सभी अगर किसी भी विषय की आप तैयारी करते हैं तो ये सभी तैयारी के लिए जो है ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस सभी प्रश्न को ज़रूर याद कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा अंत तक अवश्य देखिएगा। प्यारे दोस्तों, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला सवाल है आपका कि गुजरात का जनक किसे माना जाता है? गुजरात का जनक किसे माना जाता है? तो गुजरात का जनक जो है रविशंकर महाराज को माना जाता है, ये आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका हो जाएगा रविशंकर महाराज। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, वर्तमान स्वरूप का पहला कंप्यूटर मार्क एक कब बना था? वर्तमान स्वरूप का पहला कंप्यूटर मार्क एक जो है 1937 में बना था, ये आपको याद रखना है, पूछा जाता है एग्जाम में। चलिए हमारा अगला सवाल है, कंप्यूटर की पहली भाषा कौन सी थी? कंप्यूटर की जो पहली भाषा थी वह कौन सी थी? तो पहली भाषा फोर्ट्रॉन थी, ये आपको याद रखना है। बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, ये सभी को याद रखना है। कंप्यूटर की पहली भाषा फोर्ट्रॉन थी। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, फोर्ट्रॉन भाषा का विकास किसने किया था? फोर्ट्रॉन जो कंप्यूटर की पहली भाषा थी, जैसा कि अभी आप सभी देखे हैं कि कंप्यूटर की पहली भाषा फोर्ट्रॉन थी, तो फोर्ट्रॉन जो कंप्यूटर की पहली भाषा थी इसका विकास किसने किया था? तो जे डब्ल्यू बेकस ने किया था, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? यानी कि आधुनिक कंप्यूटर जो थी उसकी खोज सबसे पहले कब हुई? तो आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम 1946 में हुई थी, ये आपको याद रखना है दोस्तों।
चलिए अब हमारा अगला सवाल है, अगला सवाल है कि भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा कब हुई थी? ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा कब हुई थी? तो ये आपको याद रखना है कि भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा जो है उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, ये आपको याद रखना है। अब हमारा अगला सवाल है, भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ है? भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर जो है वह कहाँ है? तो भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर जो है नई दिल्ली में है, ये आप लोग याद रख लीजिएगा। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, भारत को सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? भारत को सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? तो ये आपको याद रखना है कि भारत को सिलिकॉन वैली जो है बेंगलोर को कहा जाता है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन आता है आपका एग्जाम में। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, खिलाड़ियों के लिए पेंशन योजना का उद्घाटन कब हुआ था? खिलाड़ियों के लिए पेंशन योजना का उद्घाटन जो था वह कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी कब शुरू हुई थी? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी जो थी वह कब शुरू हुई थी? तो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुई थी, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, टेनिस की सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? टेनिस की सर्वोच्च संस्था इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तेरह में हुई थी, सभी को याद रखना है, आपसे पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में। अगला सवाल है आपका कि प्रेम वाटिका पुस्तक के लेखक कौन है? प्रेम वाटिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो रसखान है, ये आपको याद रखना है। और यही कहे हैं कि कृष्ण को, भगवान कृष्ण को चितचोर कहें। ये भी क्वेश्चन आता है कि रसखान ने किसे चितचोर कहा है? तो भगवान श्री कृष्ण को चितचोर कहा है, ये आपको याद रखना है। चितचोर यानी कि मन को मोह लेने वाला। और प्रेम वाटिका में ही है कि रसखान ने माली और मालिन किसे कहा है? तो रसखान ने माली कहा है श्री कृष्ण को और मालिन कहा है राधा को, ये आपको याद रखना है। और रसखान जो था वह कौन था? तो रसखान मुस्लिम था और मुस्लिम होते हुए भी यह भगवान श्री कृष्ण को मानता था, भगवान विष्णु को मानता था, यानी कि भगवान विष्णु का भक्त था। इतना आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, इंटरनल इंडिया के लेखक कौन है? इंटरनल इंडिया के लेखक जो है इंदिरा गांधी है, ये आपको याद रखना है प्यारे दोस्तों। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, शाहनामा पुस्तक के लेखक कौन है? शाहनामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो फिरदौस है, ये आपको याद रखना है। शाहनामा पुस्तक के लेखक फिरदौस है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है कि आनंद वन की स्थापना किसने की थी? आनंद वन की स्थापना बाबा आमटे ने की थी, ये आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? तो महर्षि गौतम है, ये आपको याद रखना है। न्याय दर्शन के संस्थापक महर्षि गौतम है। अगला सवाल है, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ग्रैमी पुरस्कार जो है वह किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल है, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? जो कलिंग पुरस्कार होता है वह किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, अगला सवाल, ये सवाल भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में कि भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न को कब बंद कर दिया गया था? भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न को कब बंद कर दिया गया था? तो ये आपको याद रखना है कि 1977 में इसको बंद कर दिया गया था। सही उत्तर आपका हो जाएगा 1977। चलिए अब हमारा अगला सवाल है, हल्दी घाटी स्थान किस व्यक्ति से संबंधित है? हल्दी घाटी स्थान जो है वह किस व्यक्ति से संबंधित है? तो हल्दी घाटी स्थान महाराणा प्रताप से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, विश्व कवि किस कवि को कहकर संबोधित किया जाता है? विश्व कवि किस कवि को कहकर संबोधित किया जाता है? तो रविंद्रनाथ ठाकुर को कहकर संबोधित किया जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, नवारानी लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? नवारानी लोक नृत्य जो है वह किस राज्य से संबंधित है? तो छत्तीसगढ़ से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। अगला सवाल है, कली अत्तम लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कली अत्तम लोक नृत्य जो है वह केरल राज्य से संबंधित है, ये आपको याद रखना है।
अगला सवाल है, भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण की स्थापना जो है वह किस वर्ष हुई थी? तो 1945 में हुई थी, ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों आपका 25 वीवीआई महत्वपूर्ण प्रश्न सामान्य ज्ञान का कंप्लीट हो चुका है। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को यह सभी सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न अच्छा लगा होगा, पसंद आए होंगे। यदि आप सभी ने इन सारे प्रश्नों को याद कर लिया तो एग्जाम में आपका एक भी प्रश्न जो है वह नहीं छूटेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि इस वीडियो को जो है वह अपने सभी स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर ज़रूर करना है, जिससे आप सभी विद्यार्थियों की मदद कर पाएंगे और हमारी भी मदद कर पाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए मन लगाकर वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में अपने क्वेश्चन जो भी है वो याद कर लीजिए और वीडियो को एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।